Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, एक यूनिक कंपनी मार्केट में आ रही है, एक अपना आईपीओ ला रही, काफ़ी वजनदार, ठीक है। उसका ग्रे मार्केट में प्रीमियम अगर आप देखेंगे ना कितना है, 75% तक ऊपर है। अब वो प्राइस में अपन देखेंगे कितना ऊपर है, ठीक है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इस कंपनी का नाम है दोस्तों एम टार, ठीक है, Mtar technology. ये कंपनी अपना काफ़ी अच्छे ढंग से आईपीओ मार्केट में ला रही है। अब ये काफ़ी मतलब अगर मैं बात करता हूँ ग्लोबल सेंटीमेंट को देख के काफ़ी सही समय पे मार्केट में ये आईपीओ आ रहा है, जिससे ये लग रहा है कि लगभग हमको 30 से 35% से ऊपर ही लिस्टिंग गेन इस स्टॉक में, इस आईपीओ में मिल सकता है, क्योंकि जितने भी अभी आईपीओ आए हैं मार्केट में काफ़ी अच्छी लिस्टिंग उन्होंने दी है, ठीक है। तो हम कुछ बेसिक पॉइंट क्लियर करने वाले हैं कंपनी के, ठीक है। कंपनी किस प्रकार से परफॉर्मेंस करती है, ये सभी चीज़ें जानने वाले, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलेंगे, Profit guru चैनल पे अगर आप नए हो तो डेफिनेटली दोस्तों उसको सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox और Angel broking का लिंक दिया है, आप वहां पर जाकर demat account open करिए, हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं सबसे पहले बेसिक चीज़ें जानने कंपनी की। तो दोस्तों यहाँ पर आईपीओ की डिटेल्स जान लेते हैं हम, Mtar technology का डिटेल देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर ओपन डेट आप देख सकते हो, मैं नीचे भी आप लोगों को बताना चाहूँगा, ठीक है। ये कंपनी करीबन 1999 से मार्केट में यहाँ पर क्या कर रही है, काम कर रही है। यहाँ पर लेंडिंग नेशनल प्लेयर भी दोस्तों, मतलब यहाँ पर जितने गवर्नमेंट काम रहते हैं ना दोस्तों, उसमें भी ये काफ़ी अच्छा पार्टिसिपेट करती है और काफ़ी अच्छी तरीके से वो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करके वहाँ पर देती है। सबसे पहले बात बता देता हूँ दोस्तों, ये डिफेंस सेक्टर में भी अपना वर्क करती है, वहाँ पर भी बड़े बड़े आइटम को ये मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो इसका वहां पर भी काफ़ी अच्छा बिजनेस मॉडल है, ठीक है, जिससे ये काफ़ी की जो कंपनी की ग्रोथ है ना वो काफ़ी तेज़ी से हमें देखने को मिल रही है। बहुत सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर। और अगर मैं बात करता हूँ, कंपनी करीबन 7 राज्य में अपने पूरे प्लांटों में दोस्तों इसी प्रकार की मैन्युफैक्चरिंग करती है, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ कि कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, जैसे कि आप देख सकते हो मार्च 2018, मार्च 2019, मार्च 2020, मार्च 2000 मतलब देख सकते हो दिसंबर का महीना है, वैल्यूएशन मिलियंस ऑफ मिलियंस में, ठीक है। तो टोटल असेट क्वालिटी हम जान लेते हैं कि मार्च 2018 में कितनी थी, तो करीबन आप देख सकते हो 2800, मैं इतना ही बोलूंगा, ठीक है, मिलियन से और करोड़ से नहीं लगाने वाला हूं, ठीक है। 2800 थी, जो बढ़ के 2019 में करीबन तीस तीन हज़ार के लगभग हो गई, मतलब करीबन 200 एक रुपये में बोल देता हूं, ठीक है, 200 रुपये हमें बढ़ते देखने को मिली, ठीक है। मार्च की मैं बात करता हूं, मार्च 2020 की, ठीक एक साल बाद, तो ये करीबन 3400 पे आ गई, मतलब सीधे सीधे 2800 से कंपेयर करते हैं तो 600 रुपए बढ़ गई। एक मैं यहाँ पर रुपए इसीलिए लगा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन हम दिसंबर का अगर क्वार्टर जोड़ ले तो यहाँ पर अड़तीस सौ हो गई, मतलब सीधे सीधे एक हज़ार रुपये यहाँ पर इसका असेट क्वालिटी बढ़ चुका है। टोटल रेवेन्यू की मैं बात करता हूँ तो नीचे ठीक उसके आप देख सकते हो कंपनी का रेवेन्यू सोलह सौ, अठारह सौ, साढ़े अठारह सौ, साढ़े इक्कीस सौ और यहाँ पर खाली दिसंबर ही दिसंबर के क्वार्टर में कितना आ गया दोस्तों, यहाँ पर लगभग अठारह सौ के समथिंग, मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से इनका टोटल रेवेन्यू भी बढ़ते देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मतलब टैक्स पे करने के बाद कंपनी के पास कितना यहाँ पर बचता है प्रॉफिट, वो भी यहाँ पर दिखा रहा है। चौवन था, चौवन के बाद करीबन पौने चार, पौने चार सौ, ठीक है, सवा चार मतलब सवा तीन सौ। तो मतलब आप देख सकते हो कि कंपनी का प्रॉफिटेबल की भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक गौर करने लायक है कि हम इस मतलब आईपीओ में डेफिनेटली हमारे पूरे फैमिली मेंबर है ना, अगर आपके घर पूरे फैमिली मेंबर के नाम से डीमेट अकाउंट है तो सबके उसमें एक एक बिडिंग जरूर डालिए दोस्तों। अगर किस्मत रही एक के हाथ भी आईपीओ लग जाता है तो आप लोगों का चांदी चांदी हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि मार्केट में ओपनिंग डेट तीन तारीख को है, क्लोजिंग डेट पाँच तारीख को है, बुक बिल्डिंग इशू टाइप मतलब आप लोगों को एनएससी बीएसई दोनों पे ये लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगा। फेस वैल्यू है मतलब आईपीओ की, वो शेयर की एक शेयर की दस रुपए की। आईपीओ प्राइस मतलब बिडिंग प्राइस है दोस्तों पाँच सौ चौहत्तर से पाँच सौ पिचहत्तर। मार्केट लॉट छब्बीस शेयर का है, ठीक है। मिनिमम क्वांटिटी सब छब्बीस शेयर की है। एनएससी बीएसई दोनों पे लिस्टेड हो रही है, ये आप लोगों को पता है। करीबन दोस्तों ये आईपीओ आ रहा है, आप देख सकते हो करीबन पाँच पाँच सौ छियानवे करोड़ के आसपास का आ रहा है, ठीक है। एक बार फिर से टाइमिंग दिखा देता हूँ, ओपन क्लोज टाइमिंग तो आप देख सकते हो, ठीक है। अलॉटमेंट डेट आपको मिलेगी दस तारीख को, पता चलेगा कि आपको आईपीओ मिला है या नहीं मिला है। आप लोगों का पैसा बारह तारीख को रिफंड कर दिया जाएगा दोस्तों। डीमेट में पंद्रह तारीख को शेयर क्रेडिट हो जाएंगे और सोलह मार्च को दोस्तों मार्केट में ये स्टॉक लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो एक लॉट को आप लोगों को अप्लाई करने में करीबन चौदह हज़ार नौ सौ पचास रुपये का अमाउंट लगने वाला है और मैक्सिमम तेरह लॉट अगर आप अप्लाई करते हो तो करीबन एक लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ पचास रुपये यहाँ पर लगने वाले हैं, ठीक है। तो ये बेसिक सी डिटेल हो गई। अब हम कुछ मेन डिटेल्स मनी कंट्रोल की साइट पे चल के समझते हैं क्या क्या अपडेट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैं आ चुका हूँ, ठीक है। एक मार्च का ही अपडेट है। Mtar technology IPO grey market में पिचहत्तर परसेंट प्रीमियम पर ट्रेड कर रहा है, क्या आपको निवेश करना चाहिए? मतलब ये, ये भी इस प्रकार से बता रहे हैं। अब ये हैदराबाद की कंपनी सबसे पहले एक टेक कंपनी है, आईपीओ के जरिए पाँच सौ छियानवे करोड़ जुटाने की तैयारी चल रही है, ठीक है। कंपनी का आईपीओ तीन मार्च को खुल रहा है, पाँच मार्च को बंद हो जाएगा। शेयर, शेयर बाजार में उतार चढ़ाव के बीच ग्रे मार्केट में Mtar technology का आईपीओ पिचहत्तर परसेंट प्रीमियम पर ट्रेड कर रहा है। कंपनी का प्राइस करीबन दोस्तों आप देख सकते हो पाँच सौ चौहत्तर जो आप लोगों को दिखा के लाए, जबकि ग्रे मार्केट में इसके अनलिस्टेड शेयर इशू प्राइस चार सौ तीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, मतलब चार सौ तीस रुपये ऊपर। मतलब अगर देखें ना चार सौ तीस अगर जोड़ा जाए पाँच सौ चौहत्तर से पाँच सौ पिचहत्तर में तो करीबन एक हज़ार पाँच रुपये, मतलब लगभग पिचहत्तर परसेंट ऊपर ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है। एनालिसिस का कहना है, मानना है कि सरकार का फोकस मेक इन इंडिया, मतलब आप लोगों को पता है मेक इन इंडिया अगर यहाँ पर जो अभी चल रहा है, ठीक है, तो वो हो गया पूरी तरीके से, चीज़ें और उस पर निर्भर होने लगी, तो क्या होगा जिससे काफ़ी अच्छी तरीके से MTAR technology का जो परफॉर्मेंस है मार्केट में वो और हमें बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। फाइनेंशियल एक्सप्रेस के मुताबिक कैपिटल कैपिटल वाया ग्लोबल रिसर्च की सीनियर रिसर्च एनालिसिस्ट लिखिता चीप चीपा ने MTAR technology के इशू के में निवेश करने की सलाह दी है। उन्होंने बताया कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, मार्केट में काफ़ी अच्छी तरीके से इसका वैल्यूएशन है, ठीक है, हर क्वार्टर में काफ़ी अच्छी तरीके से क्या मुनाफा जनरेट करती है, रेवेन्यू जनरेट करती है, ये सब चीज़ उन्होंने बताया है, ठीक है। मतलब अब आप देख सकते हो ये किस किस जगह पे काम करती है। जैसे अगर हम यहाँ पर देखते हैं nucleus power corporation of India, ठीक है, और अमेरिका ब्लू एजेंसी में ये पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। डिफेंस सेक्टर में यहाँ पर पूरी तरीके से नज़र रखती है, मतलब डिफेंस सेक्टर को पूरी तरीके से मेंटेन करके चलती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी से कंपनी रिलेटेड है, ठीक है, काम काफ़ी अच्छी तरीके से करती है। अब यहाँ पर देखिए Mtar technology इसराइल की राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम और एल बी सिस्टम के साथ भी काम करती है कंपनी। डिफेंस एयरपोर्ट्स और एनर्जी सेक्टर के क्षेत्र में पिछले 40 साल से सेवा दे रही है। मतलब ये टेक्नोलॉजी कंपनी, तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि IT company का क्या काम होता है, सब जगह फोकस करना कि कहाँ पर गड़बड़ी हो रही है, कहाँ पर गड़बड़ी नहीं हो रही है, पूरी तरीके से नज़र रखना दोस्तों Mtar technology का काम है। और पूरे ज़्यादातर दोस्तों जो गवर्नमेंट सेक्टर है ना, उसी में ये इनका परफॉर्मेंस चलता है, ठीक है। अगर हम देखते हैं कि कैसे रहे दिसंबर तिमाही के नतीजे, तो कंपनी का दिसंबर तिमाही का यहाँ पर नतीजा देखने को मिल रहा है, ठीक है, जो आप लोगों को मैंने अभी हाल फिलहाल में दिखा के लाया। करीबन इकतीस दिसंबर को खत्म तिमाही में कंपनी के पास दो तीन सौ छाछठ करोड़ रुपए का ऑर्डर बुक था। पिछले तीन साल में कंपनी के रेवेन्यू ग्रोथ सत्रह परसेंट कर कर बाद मुनाफा एक सौ फीसदी की दर से बड़ी कंपनी का पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन और ये किसी सेक्टर पर निर्भर नहीं है। सबसे पहली बात, कंपनी अपने इशू से करीबन एक सौ तेईस करोड़ का फ्रेश इशू होगा, चार सौ बहत्तर करोड़ रुपए से शेयर ऑफ बायबैक करेगी, ठीक है, ऑफर फॉर सेल लाएगी, वो उसके अंदर ही अंदर हो जाएगा। इस शेयर की लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होने वाली है। दस रुपये पर शेयर के हिसाब से यहाँ पर वैल्यूएशन रखा गया है। करीबन मार्केट में दस लाख शेयर आ रहे हैं, ठीक है, आप देख के चल सकते हो, जिनका वैल्यूएशन पाँच सौ छियानवे करोड़ रुपए होने वाला है। मतलब आपने देखा दोस्तों, कंपनी का जो मार्केट में मोमेंटम है वो काफ़ी अच्छी तरीके से है। पूरे गवर्नमेंट सेक्टर में भी कंपनी अपना काम करती है दोस्तों, काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर मोमेंटम जनरेट होता है, ठीक है। और इसी के साथ अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ ग्रे मार्केट में इसका प्रीमियम, तो दोस्तों ग्रे मार्केट में इसका प्रीमियम भी काफ़ी शानदार चल रहा है, करीबन चार सौ तीस रुपये ऊपर, जो करीबन परसेंटेज में पिचहत्तर परसेंट ऊपर होता है। तो ये है दोस्तों Mtar technology का आईपीओ की डिटेल, जिससे आप दोस्तों हर अपने फैमिली मेंबर के अकाउंट से इस आईपीओ के लिए अप्लाई जरूर कर सकते हो। अगर मान लीजिए आपकी फैमिली मेंबर में छः जन, दस जन या तीन जन या चार जन, जितने भी, सबके हिसाब से आप दोस्तों अप्लाई करिए। किसी के हाथ भी लग गया ना, मान लीजिए आपको इसकी आधी भी, मतलब इसकी आधा अगर हम तीस परसेंट भी मान लेते हैं, इतनी भी अगर लिस्टिंग मिल जाती है ना, तो हमारे लिए पे मुनाफा ही मुनाफा दोस्तों देखने को मिलेगा। Mtar technology मतलब एक यूनिक कंपनी मान के चल सकते हो जो आईटी सेक्टर में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करती है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। इस चीज़ें के साथ दोस्तों अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलेंगे, वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लाइक कर देना। अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।